आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि एक अच्छा डोमेन आइडिया कैसे फाइंड आउट करना है। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि एक अच्छा Domain Name कैसे फाइंड आउट करना है अपनी website के लिए, या फिर एक अच्छा बिजनेस नेम कैसे फाइंड आउट करना है, क्योंकि एक अच्छा नाम होना आज की डेट में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग ब्रांडेबल Domain Name या ब्रांडेबल नाम ढूंढ रहे हो तो उसको फाइंड आउट करना अपने आप में काफ़ी चैलेंजिंग हो जाता है। And no one knows that better than me, क्योंकि man I do suck at it. मुझे नाम ढूंढने में काफ़ी प्रॉब्लम होती थी, अभी भी होती है। इसलिए मैंने यहाँ पर कुछ टूल्स ढूंढे हैं जो मुझे थोड़ा बहुत हेल्प कर लेते हैं जब भी मैं कुछ नया लॉन्च करता हूँ, कोई ऐप या फिर कोई website, एनीथिंग। अगर मैं कुछ भी लॉन्च करता हूँ तो ये कुछ टूल्स हैं जिनका मैं यूज़ करता हूँ। सो आज मैं आप लोगों को ऐसे दस टूल्स बताऊंगा जो आपको हेल्प करेंगे एक अच्छा ब्रांडेबल Domain Name ढूंढने के लिए। इसका ब्लॉग भी है जहां पर आपको बीस ऐसे टूल्स देखने को मिल जाएंगे। अभी फिलहाल वीडियो के लिए यहाँ पर मैं सिर्फ दस टूल्स ही कवर करूंगा। अगर आपको और जानना है तो आपको इस ब्लॉग का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। सबसे पहली website है हमारे पास लूका डॉट कॉम। ये यूजुअली यूज़ होती है एक ब्रांड को क्रिएट करने के लिए, लोगो वगैरह बनाने के लिए। बट इनका यहाँ पर एक हिडन टूल भी है जो आता है बिजनेस नेम जनरेटर के नाम से। इसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग जनरेट कर सकते हैं। जैसे मैं ट्रैवल टाइप करता हूँ तो ट्रैवल जनरेट, तो यहाँ पे मुझे ट्रैवल रिलेटेड यहाँ पर कुछ कीवर्ड्स मिल जाएंगे, जैसे टेक अ ट्रिप। अवेलेबिलिटी पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मुझे मिल जाएगा कि ये डोमेन अवेलेबल है कि नहीं है। जैसे take a trip dot com नहीं है, ये कुछ डोमेन नेम्स अवेलेबल है, ऑल्टरनेट डोमेन नेम्स मैं देख सकता हूँ यहाँ पर। एंड काफ़ी कुछ मुझे यहाँ से मिल जाता है, जैसे इसकी रेपुटेशन कितनी है, ट्रेडमार्क है कि नहीं है, सोशल मार्क सोशल मीडिया पर अवेलेबिलिटी है कि नहीं है इसकी। बहुत सारे और भी यहाँ पर आपको domain name, domain ideas मिल जाते हैं। काफ़ी यूनिक और काफ़ी अच्छा लगता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं डालता हूँ ट्रैवल बैग्स, मगर मुझे यहाँ पर कोई website है जिसमें मैंने ट्रैवल बैग्स को लेकर के मैंने एक नीश बनाया है, तो देखते हैं travel list, travelling by, it's a nice name, let's see ये अवेलेबल है क्या। Domain availability travelling by dot com नहीं है, बाकी सारे यहाँ पे डोमेन नेम्स हैं। तो लूका यहाँ पर मुझे काफ़ी अच्छी website लगी है Domain Name को फाइंड आउट करने के लिए, काफ़ी अच्छे आइडियाज़ है यहाँ पर दे देता है। Next website we have is name station dot com. ये website स्पेसिफिकली सिर्फ डोमेन नेम्स के लिए ही बनाई गई है। इस पर अगर आपको डोमेन नेम्स देखने हैं, जनरेट करने हैं, तो यहाँ पर आपको पहले रजिस्टर करना पड़ेगा आपका फ्री अकाउंट, उसके बाद ही ये चलता है। तो यहाँ पर फिलहाल मैं डाल देता हूँ अगेन ट्रैवल, देखते हैं क्या हमें मिलता है। एंड फ्री अकाउंट में यहाँ पे सिर्फ आप लोग थाउजेंड Domain Name ideas ही जनरेट कर सकते हो, उसके बाद आपका फ्री अकाउंट हो जाएगा एक्सपायर, उसके बाद एक्स्ट्रा पैसे देने हैं तो दे सकते हो, but thousand is enough I think. अगर आप लोग स्टार्ट कर रहे हो तो थाउजेंड में आपको काफ़ी सारे आइडियाज़ मिल जाएंगे। जैसे ट्रैवल से यहाँ पर three sixty two available domain names मुझे मिले हैं जो कि डॉट कॉम पर अभी फ़िलहाल यहाँ पर अवेलेबल है।
तो ये इजी हो जाता है और ये सीधे आपको डॉट कॉम बता देता है। यहाँ से हम लोग इसमें और फिल्टर भी कर सकते हैं, डॉट कॉम चाहिए, डॉट को चाहिए, कौन सा आपको यहाँ पे domain name चाहिए वो देख सकते हैं। और अगर कुछ कीवर्ड्स है जो आपको चाहिए उस domain name में तो वो भी आप देख सकते हो। तो इसने ये कुछ डोमेन नेम्स दे दिए हैं, तो इसमें से अब हम लोग देख सकते हैं जैसे टूर शॉर्ट्स डॉट कॉम एक अच्छा हो सकता है, डॉट अराइज डॉट कॉम भी एक अच्छा डोमेन हो सकता है। अब यहाँ पर एक कॉन्टेस्ट का भी फीचर होता है कि हम लोग यहाँ पर अपने कॉन्टेस्ट क्रिएट कर सकते हैं एंड then जो बाकी यूजर्स होते हैं वो सारे यूजर्स यहाँ पर आपका काम कर देंगे, वो सब सर्च करके यहाँ पर आपको domain name ला के दे देंगे। फॉर एग्जाम्पल जिन्होंने यहाँ पे पिछले कॉन्टेस्ट क्रिएट करे थे, ये कुछ domain name से जो यूजर्स ने यहाँ पे ला के दिए हैं, जैसे क्रिप्टो करेंसी के लिए एक ही हो गया डिजिटिया डॉट कॉम, वैसे ही कुछ यहाँ पे डोमेन नेम्स और आए हैं, कोड कोर्स डॉट कॉम, ये भी यूज़र्स ने सबमिट किया था। तो अगर यहाँ पर आपको domain name नहीं मिल रहा है तो यहाँ पर आप लोग कॉन्टेस्ट क्रिएट कर सकते हो एंड जितने भी यूज़र्स हैं वो लोग यहाँ पर आकर के वो domain name को सबमिट करते हैं। अब ऑब्वियसली यहाँ पर इसके लिए पैसे आपको देने पड़ेंगे, लेकिन जो इसकी फ़ीस है वो मुझे अफोर्डेबल लगी है कंसिडरिंग कि इतने सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। तो डॉलर फोर्टी पर कॉन्टेस्ट है, यहाँ पर आप लोग एक कॉन्टेस्ट क्रिएट कर सकते हो, उसके लिए आपको डॉलर फोर्टी देने पड़ेंगे। तो अगर आप लोग खुद domain name नहीं ढूंढ पा रहे हो तो यहाँ से दूसरों की हेल्प ले सकते हो। मुझे ये ठीक लग रहा है, अगर फ्यूचर में मुझे ज़रूरत पड़ी तो मैं डेफिनेटली यहाँ पर इसको ट्राई करूँगा। नेक्स्ट है business name generator dot net. पहले नेम स्मिथ के नाम से था, अब यहाँ पर बिजनेस नेम जनरेटर आ गया है। अब यहाँ पे domain name से सर्च नहीं करता है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे ट्रैवल टाइप करता हूँ तो ट्रैवल पे उसने मुझे कुछ नाम दे दिए हैं। अगेन ये domain name इसने चेक नहीं किया है, यहाँ पे अवेलेबिलिटी चेक नहीं करी है। जैसे यहाँ पे ट्रैवल वाइब है तो अगर मुझे देखना है कि डोमेन अवेलेबल है कि नहीं है तो यहाँ पर मैं Namecheap पे चले जाऊँ, मतलब किसी भी वेबसाइट पर चले जाना आप लोग domain name की, वहाँ पर आपको ये इंडिविजुअली जाके देखना पड़ेगा कि ये वाला domain name अवेलेबल है कि नहीं। यहाँ पर आपको अवेलेबिलिटी नहीं बताता है, ये इसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। Travel vibe dot com is is a premium domain, <laughs> काफ़ी एक्सपेंसिव साइट पर है ये। Next website is business name generator dot com. Last website dot net थी, ये डॉट कॉम है। यहाँ पर अगेन हम लोग यहाँ पे सर्च करके देखते हैं ट्रैवल, एंड ये कुछ यहाँ पर इसने domain name सजेस्ट करे हैं, लेकिन इसकी अवेलेबिलिटी अगेन आपको जब क्लिक करोगे तब वो बताया कि वो अवेलेबल है कि नहीं है। जैसे ट्रैवल हट डॉट इन नहीं है, ट्रैवल हट डॉट कॉम नहीं है, ट्रैवल हट डॉट ऑर्ग है जिसको यहाँ पे रजिस्टर कर सकते हो। तो अवेलेबिलिटी यहाँ पर आपको क्लिक करने के बाद ही पता चलेगी। नेक्स्ट इज नेम लिक्स, ये यहाँ पर बिजनेस नेम्स जनरेट करता है, domain name की अवेलेबिलिटी नहीं बताता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं ट्रैवल सर्च करता हूँ तो इसके बाद मुझसे पूछेगा कि कितनी लेंथ का चाहिए, शॉर्ट एंड मीडियम, मुझे लॉन्ग नहीं चाहिए। देन लेट्स क्लिक नेक्स्ट, और ये यहाँ पर इसने मुझे कुछ जनरेट कर दिया है। ये एक लोगो website भी है तो यहाँ से आप लोग लोगो भी देख सकते हो, बट यहाँ से आपको कुछ अच्छे आइडियाज़ भी मिल जाएंगे अपने domain name के लिए। For example Travery is one, Travens is one, आपको अगेन चेक करना पड़ेगा कि अवेलेबल है कि नहीं है। फॉर एग्जांपल ट्रैवेंस देखते हैं हम लोग, Travens dot com is available, it is available but थोड़ा एक्सपेंसिव साइट पर, it is again a premium domain. तो यहाँ से आपको आइडियाज़ मिल सकते हैं टूरजिक्स डॉट कॉम, तो ये कुछ अच्छे आइडियाज़ आपको जनरेट कर देता है, मतलब ये यूनिक आइडियाज़ दे रहा है। That is what I like about this tool. Before I jump on to the next website, अगर अभी तक का आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप ज़रूर दे दीजिएगा, it really helps me a lot. Thank you.
Then we have Namecheap. Namecheap is one of the best website for registering domains, लेकिन यहाँ पर इनका एक डोमेन सर्च फंक्शनैलिटी भी है। इनका एक बीस्ट मोड करके आता है, तो जैसे मुझे ट्रैवल रिलेटेड डोमेन्स डालने हैं तो यहाँ पर ट्रैवल डाल दूँगा, उसके साथ मुझे बैग्स भी चाहिए तो मैं बैग्स भी डाल देता हूँ। देन यहाँ से हम लोग ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं domain hacks, drop vowels, pluralize nouns and then dot com domain चाहिए मुझे। शो प्रीमियम को फिलहाल मैं यहाँ पे हाइड कर देता हूँ, अपेंड कर देते हैं एंड देन जनरेट। ना यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा एडवांस डोमेन्स नहीं मिलते हैं, लेकिन इसकी खास बात यह है कि ये अवेलेबिलिटी सबकी एक ही साथ चेक कर लेता है। फॉर एग्जांपल इसने ये सारे डोमेन्स की अवेलेबिलिटी चेक कर ली है and then use travels dot com यहाँ पर अवेलेबल है। वैसे ही ट्राई ट्रैवल ई नहीं है इसमें, तो इस तरह से डोमेन नेम्स ट्राई कर लेता है एंड देन बता देता है आपको क्विकली कि कौन कौन से डोमेन नेम्स यहाँ पर अवेलेबल हैं। देन यहाँ पर नेम स्नैक डॉट कॉम है, बिजनेस नेम जनरेटर है। अगेन यहाँ पर हम लोग ट्रैवल टाइप करके देखते हैं हमें कैसे डोमेन नेम सजेस्ट कर रहा है। तो ये कुछ इसने यहाँ पे डोमेन नेम सजेस्ट करे हैं, काफ़ी एवरेज से सजेशन है यहाँ पर, लेकिन आप लोग देख सकते हो अगर पहले वाली website से आपको रिजल्ट्स नहीं मिल रहे हैं तो आप लोग इसको भी यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। Here travel is good, here travel dot com available भी है एंड बाकी जितने भी इसने डोमेन नेम सजेस्ट करें काफ़ी लंबे हैं। Then we have domain wheel dot com, यहाँ से भी आपको डोमेन नेम्स के आइडियाज़ मिल सकते हैं। ट्रैवल हम लोग टाइप करके अगेन देखते हैं किस तरह के डोमेन नेम्स दे रहा है। Best domains for travel and इसने यहाँ पे हमें दे दिए हैं कुछ डोमेन नेम्स, बट बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं हैं। इसने मिक्स मिक्स एंड मैच करके दिया है, बहुत ज़्यादा यहाँ पे फिल्टर के ऑप्शंस भी नहीं है। Let's select dot com only, dot com देखते हैं, let's search domain related to travel. तो काफ़ी इसने लंबे लंबे यहाँ पे डोमेन नेम्स हमको दे दिए हैं एंड ठीक है, मतलब कुछ इतने खास अच्छे आइडियाज़ मुझे इसके नहीं लग रहे हैं। नेक्स्ट website is Panabee dot com, यहाँ पर भी हम लोग सर्च करके देखते हैं travel, enter two words और a domain name travel bags, let's search. So यहाँ पर मैंने ट्रैवल बैग्स डाला है और इसने जो मुझे कीवर्ड सजेशंस दिए हैं वो कुछ इस तरीके से हैं। It's not the best one out there but you can try, शायद से आपके डोमेन नेम के लिए कुछ अच्छे सजेशंस ये दे दे। नेक्स्ट क्या है शॉपिफाई। शॉपिफाई का खुद का एक बिजनेस नेम जनरेटर टूल भी है। ये यूज़ किया जाता है बिजनेस नेम्स को जनरेट करने के लिए, not for domain names, but हम लोग इससे एक आइडिया ले सकते हैं। सो यहाँ पर मैं ट्रैवल बैग्स डाल के देखता हूँ किस तरह के मुझे डोमेन नेम सजेस्ट करता है। तो travel bags, travel bags wizard, travel bags Tom, तो इसने बेसिकली कुछ नेम्स को उसके आगे लगा दिया है, दैट इज़ इट. सो पहले की जो पांच वेबसाइट थी वो काफ़ी अच्छी थी और अगर आपको उसमें भी आइडियाज़ नहीं मिले तो आप ये बाकी की पांच वेबसाइट्स ट्राई कर सकते हो, और अगर उसमें भी नहीं मिले तो और वेबसाइट्स आपको मेरे ब्लॉग पे मिल जाएगी, और अगर उसमें भी नहीं मिले तो एक और तरीका है, एक बोनस तरीका भी है जो मैं अभी आपके साथ यहाँ पे शेयर करने वाला हूँ, वो है एक्सपायर्ड डोमेन नेम्स के थ्रू। तो ये एक website है एक्सपायर्ड डोमेन्स डॉट नेट, उनका स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, ये मैं यूज़ करता हूँ इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर आपको रजिस्टर कर लेना है, फ्री में रजिस्ट्रेशन आपका हो जाएगा। एंड देन जो भी आपको सर्च करना है, फॉर एग्जांपल मुझे ट्रैवल रिलेटेड कोई डोमेन नेम चाहिए तो यहाँ पे मैं ट्रैवल डाल दूंगा, लेट्स सर्च, एंड देन यहाँ से अभी हम लोग इसके फिल्टर्स भी चेक कर लेंगे। अब फिल्टर्स पे यहाँ पर आपको जाना है, फिल्टर्स पे कौन सा आपको डोमेन नेम चाहिए सबसे पहले तो हम लोग वो देख लेंगे। तो एडिशनल पे जा करके डॉट कॉम चाहिए मुझे, ठीक है।
देन क्या डोमेन नेम्स में मुझे सिर्फ कैरेक्टर्स ही चाहिए, एक इंग्लिश चाहिए तो यहाँ से मैं इंग्लिश सेलेक्ट कर लूँगा। ओनली अवेलेबल डोमेन्स, मुझे प्रीमियम डोमेन्स नहीं चाहिए तो मैं सिर्फ अवेलेबल ही कर लूँगा। लेंथ कितना बड़ा होना चाहिए, मेरे लिए मैक्सिमम यहाँ पे ट्वेल्व होना चाहिए, ट्वेल्व से बड़ा फिलहाल मैं domain name नहीं देख रहा हूँ। तो ये कुछ यहाँ पर डोमेन नेम सब आ गए हैं जो कि एक्सपायर हो चुके हैं और अब अवेलेबल है। आप लोग इसको डायरेक्टली जाके किसी भी website से परचेज कर सकते हो। ये पुराने डोमेन नेम से जो पहले किसी ने रजिस्टर करे थे, तो हो सकता है यहाँ से आपको कुछ अच्छे आइडियाज़ मिल जाए, अच्छा domain name मिल जाए। अब वो आपको थोड़ा सा सर्च करना पड़ेगा, थोड़ा सा टाइम यहाँ पे स्पेंड करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पर मुझे एक अच्छा डोमेन मिला है ट्रैवल रिक्स डॉट कॉम। अगर मैं कुछ एसेसरीज से रिलेटेड यहाँ पर एक ब्लॉग बना रहा हूँ तो मैं इसको देख सकता हूँ। और इसमें एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि एक्सपायर्ड domain name से तो हो सकता है इस पर किसी ने पहले ही website बनाई हो, तो हमें क्या करना है, हमें domain name ले लेना है। यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लूँगा एंड देन एक ये website है, मैं यहाँ पर इसका नीचे लिंक दे दूँगा आप लोगों को डिस्क्रिप्शन पे। यहाँ पर आपको जा कर के देखना है कि कहीं उस पर ज़्यादा स्पैम तो नहीं किया गया है या फिर कहीं उस पर ज़्यादा पेनाल्टी तो नहीं लगाई गई है पहले। तो हम लोग यहाँ पे चेक कर लेंगे एंड ये हमारा आ गया है। बैकलिंक्स वगैरह तो ठीक है। इसके जो स्पैम स्कोर है, ये जो एस एस है, ये बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए। जैसे वन परसेंट है ठीक है, अगर ये टेन परसेंट के ऊपर है तो फिर आपको इसका, इस website का या फिर इस domain name का यूज़ नहीं करना चाहिए। बाकी it looks like a good domain. यहाँ पर इसकी डोमेन अथॉरिटी भी सिक्स ऑलरेडी बनी हुई है, कुछ बैकलिंक्स भी इसके जनरेटेड हैं। तो एक्सपायर्ड डोमेन नेम्स के और भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल यहाँ पर हम लोग सिर्फ एक डोमेन आइडियाज़ के लिए ढूंढ रहे हैं। तो ट्रैवल रिग्स काफ़ी अच्छा domain name है, अभी फिलहाल ये अवेलेबल है। अगर आप लोग भी कोई ट्रैवल एसेसरीज से रिलेटेड website बना रहे हो तो you can try this one out. So ये थी कुछ website जिनका मैं खुद यहाँ पर पर्सनली यूज़ करता हूँ। आई होप आपको भी यहाँ पर कुछ अच्छे आइडियाज़ मिल गए होंगे अपने नेक्स्ट बिजनेस के लिए, अपने नेक्स्ट ब्लॉग के लिए, अपने नेक्स्ट domain name के लिए। और अगर आपके पास कोई और नए सजेशंस हैं तो do let me know in the comment section below. और अगर आपको और वेबसाइट्स देखनी है तो वो आपको मेरे ब्लॉग आर्टिकल पे मिल जाएंगे, उसको रेगुलरली अपडेट भी करते रहूँगा मैं, जैसे मेरे पास यहाँ पर सजेशंस आते रहेंगे। So that is it for this one. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसको थम्स अप जरूर दे दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। And I will see you guys in the next one. Good bye.